नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ms office के सबसे बेहतरीन फीचर यानी macros के बारे में। दोस्तों, ms office का सबसे पावरफुल फीचर है macros. इसका बेसिकली इस्तेमाल किया जाता है कि आप किसी एक काम को अगर बार बार रिपीट करते हैं तो उसमें आपका काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है और इसकी मदद से आप अपने उसी काम को रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसी काम को बार बार करने में ये आपकी बहुत मदद करता है। आइए हम इसे एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर कुछ नाम लिखे हुए हैं और अब हम चाहते हैं कि जो भी हमने यहाँ पर नाम लिखा है उसके आगे हम यहाँ पर एक माइनस का सिंबल देना चाहते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करके नीचे की तरफ एक इस तरीके से लाइन क्रिएट करना चाहते हैं। अब यही काम हमें सभी नाम के साथ करना है और अगर हम ये काम सभी नाम के साथ करते हैं तो इसमें हमारा बहुत ज़्यादा समय लगने वाला है। अगर हमारे पास अभी तो ये दस बारह नाम है और अगर हमारे पास सौ डेढ़ सौ नाम होते तो बहुत ज़्यादा टाइम हमारा इसमें खर्च होता। अब इस काम को हम macros की मदद से एक लूप बनाकर आसानी से कर सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि जहां से आप अपना माइक्रो स्टार्ट करेंगे, यानी जहां से आप अपना लूप स्टार्ट करेंगे, कर्सर आपका वहीं पर होना चाहिए। जैसे यानी अमित के हम सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर व्यू टैब में जाएंगे और व्यू टैब में जाने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है macros का एक फीचर। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे सेकंड नंबर पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा record macros का। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा और इसमें आप देख सकते हैं आपको macros का एक नाम मेंशन करना होगा। बाय डिफॉल्ट हम माइक्रो का नाम यही रहने देते हैं। आप चाहें तो अपने हिसाब से macros का कोई भी नाम रख सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक फीचर दिखाई देगा कीबोर्ड का। तो यहाँ पर हम कीबोर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर इसकी एक शॉर्टकट की भी क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि macros को बार बार रन करने के लिए आपको व्यू टैब में जाकर macros फीचर में जाकर के बार बार यहाँ पर क्लिक करने की जरूरत ना पड़े, तो इसके लिए आप यहाँ पर कीबोर्ड से एक शॉर्टकट की क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, जो भी आप यहाँ पर शॉर्टकट कीज क्रिएट करेंगे वो ms word में कहीं पर भी यूज ना होती हो। जैसे मान लीजिए अगर हम यहाँ पर कंट्रोल सी का यूज करते हैं तो कंट्रोल सी बेसिकली कॉपी की शॉर्टकट की होती है, तो इसलिए हम इस शॉर्टकट की को यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम कंट्रोल सी का यहाँ पर यूज करते हैं तो हमारे ms word में कंट्रोल सी की जगह पर माइक्रो रन करना शुरू करेगा। इसलिए हम यहाँ पर एक ऐसी शॉर्टकट की रखेंगे जो ms word में यूज ना होती हो। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर control plus shift plus Q यहाँ पर क्लिक किया।
अपने कीबोर्ड से जैसे हम control plus shift plus Q दबाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी शॉर्टकट की शो हो जाएगी और नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा असाइन का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो माइक्रो है यानी माइक्रो वन की जो शॉर्टकट की है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगी। इसके बाद आप इसे यहाँ पर क्लोज कर देंगे। अब आप जैसे ही यहाँ पर इसे क्लोज करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सामने पुराने ज़माने की एक कैसेट आपको दिखाई देगी, यानी ये रिकॉर्डिंग का एक लोगो है। तो इससे ये पता चलेगा कि हमारा माइक्रो यहाँ पर रन कर रहा है। अब बेसिकली जो जो स्टेप हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे वो सभी स्टेप ये मैक्रो Record करेगा। तो हम यहाँ पर सबसे पहले अपने कीबोर्ड से एंड की को प्रेस करते हैं। जैसे हम एंड की प्रेस करेंगे तो हमारा कर्सर ए से हट करके लास्ट टी पर जंप कर जाएगा, यानी अमित के सबसे लास्ट वाले पॉइंट पर यहाँ पर जंप कर जाएगा। अब इसके बाद हम यहाँ पर एक माइनस का डैश देते हैं और उसके बाद अपने कीबोर्ड से एंटर को प्रेस करते हैं। एंटर प्रेस करने के बाद हम शिफ्ट की मदद से माइनस का निशान दबाते हुए यहाँ से लाइन क्रिएट कर लेते हैं। इस लाइन को क्रिएट करने के बाद तो अब हमें यहाँ पर ध्यान देना है कि हमारा जो कर्सर होगा वो कमल की स्टार्टिंग में शो होना चाहिए, यानी कि हम यहाँ से एरो की मदद से नीचे आएंगे और अपने कीबोर्ड से होम बटन को प्रेस करेंगे ताकि हमारा जो कर्सर है वो कमल की शुरुआत में पहुंच जाए। अब आप देख सकते हैं हमने जहां से लूप को स्टार्ट किया था हमने वहीं पर लूप को ख़त्म करना है। यहाँ तक हमने इसकी रिकॉर्डिंग कर ली है। अब हमें रिकॉर्डिंग को स्टॉप करना है। उसके लिए हम यहाँ पर माइक्रोस पर वापस से जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा स्टॉप रिकॉर्डिंग का। इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी रिकॉर्डिंग यहाँ पर स्टॉप हो चुकी है। अब इस काम को हम बार बार रिपीट करना चाहते हैं, यानी हम इसी काम को सभी नामों के साथ चाहते हैं रिपीट करना, तो हमने जो शॉर्टकट की माइक्रोस की बनाई थी हम उसे यहाँ पर यूज़ करेंगे। हम अपने कीबोर्ड से प्रेस करते हैं कंट्रोल शिफ्ट और क्यू। हम जितनी बार control plus shift plus Q use करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे जितने भी नाम हैं उन सभी नाम के आगे यहाँ पर जो भी हमने स्टेप रिकॉर्ड किया था वो सभी स्टेप यहाँ पर रिपीट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी काम को यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसे बार बार इस्तेमाल करने के लिए माइक्रोस की मदद से उसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप कई सारे प्रैक्टिकल्स यहाँ पर कर सकते हैं माइक्रोस की मदद से। हमने आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से माइक्रोस को समझाया। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।